हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel UP Pathshala पर। UP PATHSHALA पर हम बाल विकास में महत्वपूर्ण प्रश्न की श्रृंखला पढ़ रहे हैं, तो उसमें तीसरी श्रृंखला है। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में सबसे बड़ा योगदान है। जो मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में सबसे बड़ा योगदान क्या है भाई? सर्वप्रथम ये देखते हैं, ए विषय केंद्रित शिक्षा, बी शिक्षक केंद्रित शिक्षा, सी क्रिया केंद्रित शिक्षा, डी बाल केंद्रित शिक्षा। जल्दी दोस्तों सोचिए और अपना आंसर लगाने की कोशिश कीजिए। तो 41 क्वेश्चन का आंसर होगा दोस्तों बाल केंद्रित शिक्षा। 42 क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वृद्धि और विकास के सिद्धांतों से संबंधित नहीं है? ए निरंतरता का सिद्धांत, बी वर्गीकरण का सिद्धांत, सी समन्वय का सिद्धांत, डी व्यक्तित्वता का सिद्धांत। तो कौन सा सिद्धांत वृद्धि और विकास से संबंधित नहीं है दोस्तों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, जल्दी पाँच सेकंड है, जल्दी से सोच लीजिए, लगा लीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी वर्गीकरण का सिद्धांत। और ये जो सारे क्वेश्चन है ना पिछले सालों में पूछे गए हैं, जब भी ये क्वेश्चन यहाँ लिखे गए हैं, तो इसलिए ज़रा थोड़ा ध्यान दे लेना कि कहीं से भी उठा के नहीं लाए जाते क्वेश्चन, जो पिछले सालों में कहीं ना कहीं पूछे गए हैं, चाहे वो हरियाणा का टेट हो, राजस्थान टेट हो, के वी एस हो, एन बी एस हो या डी ट्रिपल एस बी हो, यूपीटेट की भी हैं और सी टेट की भी हैं। जहाँ किसी भी क्वेश्चन आए हैं ना बाल विकास में से, वहाँ से ही क्वेश्चन बने हैं। तो थोड़ा अच्छे से करना और बताना ज़रा कमेंट बॉक्स में भी कितना स्कोर कर रहे हो। 43 क्वेश्चन ये कहता है, बाल मनोविज्ञान का क्षेत्र है। ए केवल शैशवावस्था की विशेषताओं का अध्ययन, बी केवल गर्भावस्था की विशेषताओं का अध्ययन, सी केवल बाल्यावस्था की विशेषताओं का अध्ययन, डी गर्भावस्था से किशोरावस्था की विशेषताओं का अध्ययन। तो वही बाल मनोविज्ञान का क्षेत्र क्या है? जल्दी क्वेश्चन पढ़ लीजिए, पाँच सेकंड है आपके पास। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा गर्भावस्था से किशोरावस्था की विशेषताओं का अध्ययन। आपने पढ़ा होगा जब मैंने आपको शुरू में बताया था कि गर्भावस्था से लेके किशोरावस्था की विशेषताओं का अध्ययन ही बाल मनोविज्ञान के क्षेत्र के अंतर्गत आता है। इसमें अलग-अलग अवस्थाएं आती हैं, कौन-कौन सी आती हैं? शैशव अवस्था होती है, वह कहाँ से होती है भाई? जन्म से पाँच वर्ष का अंत व छः वर्ष के प्रारंभ तक मानी जाती है। बाल्यावस्था पाँच वर्ष का अंत व छः वर्ष के प्रारंभ से बारह वर्ष का अंत व तेरह वर्ष के प्रारंभ तक मानी जाती है। और उससे अगली किशोरावस्था तेरह से अट्ठारह वर्ष तक की अवस्था को किशोरावस्था बोला जाता है। तो आप ये चीज़ें ध्यान कर लेना, मैं आपका रिवाइज करा दे रहा हूँ यहाँ। फोर्टी फोर क्वेश्चन क्या कहता है, छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला है। डैश छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला है। ए शिक्षण, बी सहानुभूति, सी समदृष्टि, डी प्रेरणा। तो दोस्तों क्या है?
जल्दी सोचिए क्या है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, प्रेरणा। क्या हो जाएगा दोस्तों? प्रेरणा। 45 क्वेश्चन देखते हैं। तो 45 क्वेश्चन है, नर्सरी कक्षा में शुरुआत करने के लिए कौन सी विषय वस्तु सबसे अच्छी है? तो दोस्तों ए मेरा प्रिय मित्र, बी मेरा पड़ोस, सी मेरा परिवार, डी मेरा विद्यालय। इस टाइप के क्वेश्चन हमेशा पूछे गए हैं। सी टेट के तो ये फेवरेट क्वेश्चन होते हैं और UPTET में भी इस बार उम्मीद है इस टाइप का क्वेश्चन बनने की। तो 45 क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, मेरा परिवार। 46 क्वेश्चन देखते हैं। बच्चे अपने वातावरण में सीख सकते हैं जहां ए उनके अनुभवों व भावनाओं को उचित स्थान मिले, बी उन्हें खेलने का मौका मिले, सी उन्हें मित्र बनाने का मौका मिले, डी कड़ा अनुशासन। मैंने आपको एक बात हमेशा बोली है, जो भी निगेटिव सेंस का आंसर आ रहा होगा उसे एलिमिनेट कर देना, वहीं ख़त्म कर देना ऑप्शन। देखो जैसे कड़ा अनुशासन है ये नहीं होगा, ठीक है, तो वहाँ से तो डी तो हो ही नहीं सकता। बाकी बचे तीन, इसमें देखिए कि सबसे अच्छा ऑप्शन कौन सा लग रहा है आपको, तो वो राइट आंसर होगा। तो दोस्तों कौन सा हो जाएगा राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा भाई 46 का ए, उनके अनुभवों या भावनाओं को उचित स्थान मिले। ठीक है, जब उनके भावनाओं और अनुभव को उचित स्थान मिलेगा तो वह बहुत तत्परता से सीख पाएगा। 47 क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा समाजीकरण का एक प्रमुख कारक है? जो समाजीकरण का प्रमुख कारक कौन सा है? ए कंप्यूटर, बी अनुवांशिकता, सी राजनीतिक दल, डी परिवार। तो कौन सा है दोस्तों इसका समाजीकरण का एक प्रमुख कारक? तो 47 का हो जाएगा डी परिवार। 48 क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा बच्चों के संवेगात्मक विकास के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? क्वेश्चन अच्छा है ये, इस प्रकार का इस बार हमेशा मुझे पूरी उम्मीद है कि 99% इस प्रकार का क्वेश्चन आपका UPTET में बन सकता है, अगर वो थोड़ा कठिन बनाने की सोचेगा। तो ए कक्षा कक्ष का प्रजातांत्रिक परिवेश, बी अध्यापकों की कोई भी सहभागिता नहीं क्योंकि यह माता-पिता का कार्य है, कक्षा कक्ष का नियंत्रित परिवेश या कक्षा कक्ष का अधिकारवादी परिवेश। तो राइट आंसर क्या होगा दोस्तों इसका? जल्दी सोचिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भाई ए प्रजातांत्रिक। प्रजातांत्रिक मतलब हर प्रकार का जो समाज से रिलेटेड होके उसका कंट्रोल करे, उसमें परिवार भी आएगा, विद्यालय भी आएगा। ठीक है, तो क्या हो जाएगा? प्रजातांत्रिक परिवेश। 49 क्वेश्चन देखते हैं। मानव विकास है, ए मात्रात्मक, बी गुणात्मक, सी कुछ सीमा तक अमापनीय, डी वन एंड टू दोनों। वन एंड टू का मतलब है ए एंड बी, तो यहाँ पर आप नोट कर लेना यार, ए एंड बी हो जाएगा। ठीक है, थोड़ा इतना A and B, B one and two का मतलब वही है। ठीक है, तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर?
मानव विकास है, मैंने आपको बताया भी था, तो क्या हो जाएगा इसका? हो जाएगा डी, मात्रात्मक या गुणात्मक। फिफ्टी क्वेश्चन देखते हैं। शारीरिक वृद्धि और विकास को कहते हैं। शारीरिक वृद्धि और विकास को क्या कहते हैं? जब मैंने आपको अभिवृद्धि और विकास की संकल्पना पढ़ाई थी तो उसमें साफ साफ बताया था। तो ए तत्परता, बी अभिवृद्धि, सी गतिशीलता, डी अनुवांशिकता। तो दोस्तों क्या कहते हैं, जल्दी सोचिए क्या बोलते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बी अभिवृद्धि। अभिवृद्धि में क्या होता है, उसको शारीरिक विकास होता है जो एक निश्चित सीमा तक होता है, ठीक है। तो ये चीज़ मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, अगर लेक्चर नहीं देखे हैं तो लेक्चर जाके देख लीजिए, वो आपके काफ़ी लाभकारी होंगे आने वाले। जो भी आप क्वेश्चन सीरीज करते हो, कहीं भी करते हो, जब आपको कंटेंट के बारे में पता होगा आप ईजिली सारे क्वेश्चन कर पाओगे। 51 क्वेश्चन देखते हैं। बाल मनोविज्ञान का केंद्र बिंदु है। जो बाल मनोविज्ञान है वो किसको केंद्र मानकर अपनाया गया है, तो वो चीज़ आपको पूछी गई है। ए अच्छा शिक्षक, बी बालक, सी शिक्षण, डी विद्यालय। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका राइट ऑप्शन, जल्दी बताइए। तो 51 का राइट आंसर चले जाएंगे हम दोस्तों बालक, ठीक है। तो बालक, बाल मनोविज्ञान का जो केंद्र बिंदु है वो हमेशा बालक होगा। आपसे बाल केंद्रित शिक्षण के बारे में भी क्वेश्चन पीछे पूछा जा सकता है, तो उसमें भी बाल केंद्रित शिक्षण पर आधारित था, यहाँ पर भी बालक होगा। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि बाल मनोविज्ञान का जो मुख्य बिंदु है वह बालक है। 52 क्वेश्चन देखते हैं। संवेग शब्द का शाब्दिक अर्थ है। जो संवेग शब्द है इसका शाब्दिक अर्थ क्या है? मैंने आपको संवेग बताया था, मैकडूगल ने 14 मूल प्रवृत्ति एवं संवेग बताए हैं, उसके बारे में मैं आपको शैशवावस्था वाले लेक्चर में पढ़ा चुका हूँ, तो आपने लेक्चर नहीं देखा तो वहाँ जाके देख लेना। संवेग शब्द का शाब्दिक अर्थ है एक क्रोध और भय, बी स्नेह तथा प्रेम, सी उत्तेजना या भावों में उथल पुथल, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों क्या होगा? संवेग होता है राइट सी उत्तेजना या भावों में उथल पुथल। अचानक से क्या होता है, आपने देखा होगा कि आपके यहाँ कोई अगर नदी बह रही है, बिल्कुल फिल्मों में बह रही है, कोई भी उथल पुथल नहीं है, तब आप बचपन में क्या करते थे, हम एक ईंटा लेते थे और उसे कुदाते थे कि वो 3-4 बार कूदेगा कि नहीं। तो वही चीज़ जो हलचल हुई है या हुई है तो उसे क्या कहा है, संवेग का मतलब एकदम से हमारे बीच संवेग उत्पन्न हो जाना, उथल पुथल हमारे भावों में उथल पुथल होना ही, उत्तेजना होना ही संवेग है। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों, सी। 53 शैशवावस्था के लिए उत्तम शिक्षण विधि है भाई। ए मोंटेसरी विधि, बी खेल विधि, सी किंडरगार्टन विधि, डी ये सभी। तो क्या है भाई दोस्तों, तो उत्तम विधि कौन सी होगी? जल्दी पाँच से फाइव सेकंड है, जल्दी सोचिए।
क्या होगी दोस्तों? ये सभी तीनों ही शैशवावस्था के लिए उत्तम शिक्षण विधि है। किंडर मोंटेसरी विधि, मारिया मोंटेसरी, खेल विधि के कौन थे भाई, जरा कमेंट बॉक्स में बताइए। किंडर गार्डन विधि के प्रवर्तक कौन थे वो भी कमेंट बॉक्स में बताइए जल्दी। ये थोड़े अभी यार पक्षियों की आवाज़ आएगी क्योंकि मैं आज छत पे बैठ के बना रहा हूँ, थोड़ा नीचे शोर शराबा हो रहा था तो आज मैं छत पर बैठ के वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो थोड़े पक्षी वगैरह घूम रहे हैं, इनकी आवाज़ आएगी, थोड़ा एडजस्टमेंट करना है, ठीक है दोस्तों। 54, सामाजिक प्रत्याशाओं के अनुरूप व्यवहार की योग्यता का अधिगम सामाजिक विकास कहा जाता है, यह उक्त कथन है। ए हरलॉक, बी टीपीनन का, सी मैकडूगल का, डी रोस का। तो दोस्तों परिभाषा हमेशा एक या दो पूछी जाती हैं, थोड़े ये कठिन है लेकिन आप इनका जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे ना इनकी हो जाएंगे। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ए हरलॉक। सामाजिक प्रत्याशाओं के अनुरूप व्यवहार की योग्यता का अधिगम सामाजिक विकास कहा जाता है। जरा दोस्तों इसकी ट्रिक लगा लो, ट्रिक क्या होगी, ट्रिक से आप अपनी भी ट्रिक बना सकते हो। हरलॉक ने किया सामाजिक विकास, इस टाइप से हो जाए ना, हरलॉक ने किया सामाजिक विकास या सामाजिक प्रत्याशाओं, ठीक है, हरलॉक ने किया सामाजिक प्रत्याशाओं का चयन। तो इस टाइप से भी याद कर सकते हो कि हर, हरलॉक ने किया सामाजिक प्रत्याशाओं का चयन। जहाँ भी आपको ये लाइन याद है और क्वाइट दिखे तो एकदम लगा देना। 55 क्वेश्चन देखते हैं। कक्षा चार का एक बच्चा सदैव चिंतित और कुंठित रहता है। आप ए उसके अभिभावक से शिकायत करेंगे, मनोचिकित्सक के पास ले जाएंगे, स्वयं परामर्शदाता की भूमिका निर्वाह करेंगे, उसके भाग्य पर छोड़ देंगे। देखो भाई इसमें दो निगेटिव सेंस आए हैं, उन्हें तो आप कट ही नहीं करोगे, शिकायत नहीं करोगे, उसके भाग्य पे नहीं छोड़ोगे, तो ये तो वैसे ही एलिमिनेट होगा। बचे दो, इसमें से भी प्रॉपर आपको सी दिख रहा होगा, तो राइट आंसर क्या होगा? सी हो जाएगा दोस्तों। स्वयं परामर्शदाता की भूमिका का निर्वाह करेंगे। 56 देखते हैं। संवेगात्मक विकास को प्रभावित करने वाले कारक हैं भाई, जो संवेगात्मक विकास है, इमोशन डेवलपमेंट, उसको प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से? ए शारीरिक स्वास्थ्य, बी मानसिक योग्यता, सी थकान, डी ये सभी। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? फाइव सेकंड आपके पास, जल्दी सोचिए दोस्तों। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी ये सभी। 57, बाल विकास में बाल विकास में डैश, ऑप्शन है चार, प्रक्रिया पर बल है, वातावरण अनुभव की भूमिका पर बल है, गर्भावस्था से किशोरावस्था का अध्ययन होता है, डी उपरोक्त सभी पर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों?
इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी पर। इस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं तो इसमें लगभग 75% या नहीं, मैं 80 से 85% कह सकता हूँ कि डी होता है। थोड़ा अच्छे से क्वेश्चन बन रहा, लेकिन इसमें अगर चारों ऑप्शन में कोई निगेटिव हो जाता, निगेटिव सेंस आ रहा होता, नकारात्मक शब्द का चयन होता कि उसे डंडे से पीट देंगे, सही है, इस टाइप से पढ़ाओगे तो वो एलिमिनेट हो जाता, तो उससे डी भी एलिमिनेट हो जाता, बाकी जो दो बचे उसमें फिफ्टी फिफ्टी लगा सकते थे आप। तो क्या राइट हो जाएगा दोस्तों इसका डी। 58 देखते हैं, एक शिक्षक को कक्षा में कार्य करना चाहिए। ए प्रगतिशील भूमिका में, प्रभुत्ववादी भूमिका में, प्रजातांत्रिक भूमिका में, डी प्रभावशाली भूमिका में। तो किस प्रकार से कार्य करना चाहिए दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा, जल्दी सोचिए, 5 सेकंड है, अच्छा क्वेश्चन है, ऐसा मैं पीछे बता चुका हूँ एक आपको, पर उसका कहने का अलग मतलब था थोड़ा सा क्वेश्चन का, जब मैंने आपको बताया था कि इंपॉर्टेंट बन सकता है। सी प्रजातांत्रिक भूमिका में, प्रजातांत्रिक के अंदर सारे वर्ड आ जाते हैं। ठीक है दोस्तों, 59 देखते हैं, पूर्वाग्रही किशोर किशोरी अपनी डैश के प्रति कठोर होंगे, तो वे किसके प्रति कठोर होंगे? ए समस्या के, बी जीवन शैली के, सी संप्रदाय के, डी वास्तविकता के। तो किसके प्रति होंगे दोस्तों? राइट आंसर जल्दी सोचिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है ये भी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ए समस्या के। 60 क्वेश्चन, बच्चों के सामाजिक विकास में डैश का विशेष महत्व है। तो बच्चों का सामाजिक विकास है, डैश का विशेष महत्व है, किसमें विशेष महत्व है? ए खेल में, बी बाल साहित्य का, सी संचार माध्यम का, डी दिनचर्या का। तो किसका भाई? बच्चों के सामाजिक विकास में खेल का विशेष महत्व है। जो सामाजिक विकास है उसका किससे ज़्यादा होगा? बच्चों का खेल के। जब वो खेल की भूमिका निभाएगा, अपने ग्रुप में जाकर सीखेगा ना, वहाँ सबसे ज़्यादा उसका सामाजिक विकास होगा। तो क्या होगा भाई? ए खेल। दोस्तों ये आपकी दो यूनिट है, एक अधिगम और एक बाल विकास। यहाँ से क्वेश्चन बन जाते हैं, आप सिलेबस देखना, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आपको कुछ अलग चीज़ें कराऊँ। बुद्धि मैं आपको पढ़ाऊँगा, लेकिन वो आपके पिछले साल से सिलेबस से कट चुकी है। अभी नोटिफिकेशन आने दीजिए, उसमें सिलेबस होगा, अगर उसमें बुद्धि रखी हुई होगी इस बार तो मैं ज़रूर पढ़ाऊँगा। व्यक्तित्व एंड अभिप्रेरणा, ये तीनों चैप्टर काट दिए गए हैं। फिर भी मैं आपको जिसमें मेन मेन पॉइंट है, जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, वो मैं अपनी टैबलेट सीरीज में आपको बता दूंगा, ठीक है, क्योंकि छोड़ना हमें कुछ नहीं है, कहीं से भी क्वेश्चन बने ज़रूर करके आने हैं। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि आप ऐसी बने रहिए, 25 प्लस आपके ज़रूर हो जाएंगे। अब जितने भी वीक हो ना, अगर आप शुरू से लेक्चर देख रहे हो तो 25 प्लस की मैं गारंटी लेता हूँ, अगर आप अच्छे से पढ़ रहे हो। ये नहीं होता कि आपने पहली वीडियो देखी उसके बाद आप बिल्कुल नहीं पढ़े, वहाँ आपकी गलती हो जाती है। अगर आप उसका रेगुलर रिवीजन कर रहे हो, हमारे हर सब्जेक्ट का, हिंदी में दो सब्जेक्ट हो गए भाई, कौन कौन से, वर्णमाला हो और संधि चल रही है, आप उसका रिवीजन करिए, क्योंकि आप जितने ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे, रिवीजन करोगे, तो आप खुद ही अपने आप में इंप्रूवमेंट आने लगता है। आप खुद देखना, क्योंकि आप खुद सब, सब समझदार हैं, हमें बताने की ज़रूरत नहीं है।
अगर आप अच्छे से रिवीजन कर रहे हो और क्वेश्चन कर रहे हो ना, आप आसानी से UPTET में 100 प्लस तो आसानी से कर जाओगे यार, और 110 भी ज़्यादा हार्ड नहीं है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले लेक्चर में। सब्सक्राइब UP PATHSHALA और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।